जानेंगे हम पोटास की कमी के लक्षण, उसकी अधिकता के अगर दे दिया जाए तो क्या होगा और किन जैव रासायनिकों के साथ और उसको प्रयोग किया जाए पोटास को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसका उपयोग हो सके। और पोटास का पौधों में कार्य क्या होता है और कब दे पोटास की मात्रा को आप। तो आप जैसे जानते हैं कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और आपका पोटास सबसे महत्वपूर्ण तत्वों में आता है, जो कि फसल के उत्पादन, उसकी चमक, उसकी गुणवत्ता, उसकी क्वालिटी और उसके प्रतिरोधक कीटों से लड़ने की क्षमता को डिसाइड करता है कि ये किस प्रकार से पौधा आगे उसका भविष्य होगा। तो सारी चीज़ों को मैनेज करने वाला पोटास होता है। अगर आप जानना चाहें कि चावल में इसकी खेती अगर आप करते हैं तो 10 क्विंटल की जो आप दाना बनाते हैं उसमें आपका करीबन नाइट्रोजन 20 किलो आपका निकल जाता है और आपका जो फास्फोरस उसमें निकलता है 11 किलो निकल जाता है और पोटास उसमें 30 किलो तक निकल जाता है। अगर आप गेहूँ की खेती करते हैं और 10 क्विंटल उत्पादन पर देखें, अगर 20 करेंगे तो डबल हो जाएगी। जैसे गेहूँ की अब अगर 20 क्विंटल आप वो करते हैं तो 48 किलो के नाइट्रोजन आपका निकल जाएगा और 10 करते हैं तो 24 किलो आपका नाइट्रोजन निकल जाएगा। फास्फोरस आठ दशमलव छः किलो निकल जाएगा 10 क्विंटल उत्पादन पर और पोटास बत्तीस दशमलव आठ किलो तत्व गेहूँ के निकल जाएंगे। ये तत्वों की मात्रा है, खाद की मात्रा नहीं है। खाद में परिवर्तित करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगी। तो इस प्रकार से तत्व भूमि से निकाल लिए जाते हैं और, और जैसे जैसे आप उत्पादन बढ़ता जाएगा आपकी ज़मीन का, वो वैसे वैसे आपका यहाँ से जो तत्वों की लेने की क्षमता है वो ज़्यादा हो जाएगी और यहाँ से ज़्यादा तत्व निकल जाएंगे। अगर आपको पोटास की कमी को पूरा करना है तो इसके लिए आपको गोबर की खाद या खलियों की खाद को ज़रूर उपयोग करना चाहिए और कंपोस्ट खादों को उपयोग किया जा सकता है और हरी खाद को भी उपयोग किया जा सकता है। अगर इन खादों को उपयोग करते हैं तो रासायनिक खादें ये ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाएगी, क्योंकि बैक्टीरिया और जो अवेलेबल करवाने वाली चीज़ें होती है इनमें होती है और ये पोरस बनाती है और इसको आपको फर्टिलाइजर रासायनिक खाद का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग हो पाता है। अगर यह नहीं होती है तो फिर आपको डायरेक्ट वो वाले फार्म देना पड़ते हैं जो कि डायरेक्ट पौधा उठाए। अगर आपको रासायनिक खादें भी उपयोग कर रहे हैं पचास किलो के बैग के रूप में तो ये गोबर की खाद और ये कम से कम मात्रा तो डाला ही करे, एक एक ट्राली पर एकड़ तो डाला ही करे हर साल, और तीन साल में एक बार तो जरूरी ही जरूरी है। अगर पूरी मात्रा डालते हैं तो तीन साल में एक बार डालें। पोटास की मात्रा हमारी ज़मीन में पर्याप्त तो हुआ करती थी, लेकिन जैसे जैसे क्रॉप रोटेशन नहीं किया वैसे वैसे हमारी फसलों में इन तत्वों की कमी होती गई। और कमी के लक्षण क्या दिखते हैं तो अगर देखने जाएंगे तो फसल की जो पत्तियाँ होती हैं इसके किनारे जो होते हैं वो सूखना प्रारंभ करते हैं नोकीले किनारे से, और बाद में वो भूरे पड़ जाते हैं। और दूसरा किसानों का अनुभव है और देखा भी गया है कि फसल में पीलापन भी लक्षण इसमें दिखते हैं, लेकिन बाद में इसके लक्षण उसी तरीके से तरह से हैं कि आपके जो किनारों से सूखना प्रारंभ कर देते हैं। तो और तीसरी चीज़ आपको इसमें देखता है देखने को मिलते हैं कि दाने जब फसल पक जाती है तो सिकुड़े हुए मिलते हैं, या जिस समय मिल्किंग स्टेज होती है उस समय सिकुड़े हुए मिलेंगे। फलियों में कम दाने बैठते हैं, जितने दाने बैठने चाहिए उतने नहीं बैठते। वो जो दा, जो फलियाँ होती है वो परिपक्व अगर ज़्यादा कमी है तो वो पकने के पहले ही गिर जाती है। इसमें देखा गया है कि रोगों का आक्रमण बहुत ज़्यादा होता है और इसके अगर दिया जाता है तो आक्रमण कम हो जाता है और बीमारियों का आक्रमण भी कम होता है। पौधों की जो, जो पांचवा कैरेक्टर इसमें पौधों की जो शीर्ष कलिकता होती है, एपिकल बड्स जो सबसे ज़्यादा ऊपर चलती है जिसको डिरी बोलते हैं, उसकी वृद्धि रुक जाती है और पत्तियाँ छोटी हो जाती है और तने में जो गांठें होती है, नोट्स होती है, उनके बीच की दूरी कम हो जाती है। तो इसको ज़्यादा देने से आपका होगा कि आपकी फसल में जन्य तत्वों की कमी कर देगा। अगर पोटास की ज़्यादा अधिकता दी जाए तो हो सकता है नाइट्रोजन की डिफिशिएंसी ये दिखाने लग जाए पौधा, आपका फास्फोरस की डिफिशिएंसी दिखाने लग जाए, कैल्शियम की दिख सकती है, मैग्नीशियम की दिख सकती है, सल्फर की दिख सकती है, आयरन की दिख सकती है, जिंक की दिख सकती है। इस प्रकार दूसरे तत्वों की कमी दरसने लग सकती है अगर ज़्यादा दिया जाए तो इसको उसी मात्रा में दिया जाए जितना कि पौधों में इसकी रिकमेंडेशन की जाती है। उससे ज़्यादा डालने की कोशिश न करें क्योंकि इसका अति उपभोग होता है, पौधे इसका अति उपभोग करते हैं। तो इसकी संतुलित मात्रा का उपयोग करें ताकि आपको उत्पादन सही मिल सके। जैसा आप जानते हैं कि पोटास की मात्रा क्रमशः निचली पत्तियों से ऊपरी पत्तियों की ओर बढ़ती है ऑस्मोसिस प्रोसेस के द्वारा, तो शुरुआत में ही वो इसको मात्रा को दे दे पोटास की कुछ मात्रा। अगर बाद में छिड़काव संभव हो जिन फसलों में तो उनमें शुरुआती में कुछ मात्रा करें, उसके बाद खड़ी फसल में दे दे। जिन फसलों में आप बीच में दे सकते हैं तो उसमें प्रारंभ में तीस प्रतिशत तक दे दें आप पोटास की मात्रा, उसके बाद तीस प्रतिशत दे दें और उसके बाद जब हम जब फूल और आने लगे उसके पहले दे दें। और जब दानों में मिल्किंग स्टेज हो, मतलब दाना पकने के पहले पंद्रह से बीस रोज़ पहले दे, क्योंकि उसको बारह से पंद्रह रोज़ यूटिलाइज पौधे करने में समय लगता है। तो ये इस प्रकार से मात्रा दे बांट के। और ड्रिप वाले हो तो प्रतिदिन के हिसाब से भी इसको डिवाइड कर दें। अगर साठ किलो दे रहे हैं तो साठ दिन देना है तो साठ दिन एक एक किलो पर डे के हिसाब से, या छः रोज़ में दे रहे हो तो छः किलो शेड्यूल के हिसाब से इसको देते रहे। तो ड्रिप वाले इसको डिवाइड करके दे सकते हैं, पर जो स्प्रेडिंग करते हैं इस प्रकार से दे सकते हैं। तो खाद के देने के कई तरीके हैं। सभी फसलों की ऊँची वृद्धि और उत्पादन के लिए बहुत ज़रूरी है और उसको डालना ही डालना है और इसी प्रकार से इसको डालना है। शुरुआत में ही पूरा न दें, जिन फसलों में संभव नहीं हो उसमें शुरुआत में दें। पोटास के कार्य देखें तो क्या होता है, कीड़ों और बीमारियों को आक्रमण को कम कर देता है ये। विपरीत मौसम में जैसे पाला पड़ने वाला हो, अधिक ठंड पड़ने वाले हो तो पौधों में इसको सहन करने की क्षमता को इसको बढ़ा देता है। इससे अनाज के दाने ठोस बनते हैं, गोल बनते हैं, चमकदार बनते हैं और उसकी क्वालिटी इंप्रूव उभर होकर आती है। फसल के दानों की जो वजन होता है तो वो भी बढ़ जाता है इससे। दूसरे पोषक तत्वों को उपयोग क्षमता इसको डालने के बाद बढ़ जाती है। और फसलों में पोटास संतुलित उपयोग जरूर करें इसको, और जरूर इसको जिन खादों के रूप में उपयोग किया जा सकता है उन खादों में म्यूरेट ऑफ पोटास एम जानते हैं, आपका सल्फेट ऑफ पोटास जानते हैं एस ओ पी और पोटेशियम नाइट्रेट। और इसको मिश्रित खादों के रूप में देना चाहते हैं तो इसको आता है बारह बत्तीस सोलह आता है, आपका दस छब्बीस छब्बीस आता है। तो इस प्रकार से मिश्रित खादों में भी दिया दिया जा सकता है। तो किसी रूप में भी दे पर पोटास आप दें। अगर आप हमेशा क्रॉप रोटेशन और सारी चीज़ें नहीं मैनेज कर पा रहे हैं तो इसको दें, क्योंकि पोटास का बहुत सारे किसान इसका उपयोग नहीं करते और उसका उपज पर सीधा गुणवत्ता पर फर्क पड़ता है, उसका प्राइसिंग कम होता है, क्वालिटी कम होती है और उत्पादन कम होता है। तो अलग अलग फसलों में अलग अलग मात्रा इसकी लगती है पोटास की मात्रा। और जैसे कि साइंटिफिक हमने गेहूँ में भी देखा था कि क्या रेशो दिया जाता है। जैसे कि अनाज वाली फसल आती है गेहूँ में, तो उसमें साइंटिस्टों ने हमारे डॉक्टर साहब ने अनिल जी ने बताया था कि चार अनुपात दो अनुपात एक में दे, पोषक तत्वों की मात्रा है, खाद की मात्रा नहीं है। और तिलहन वर्ग की जो फसलें हैं उसमें दो अनुपात एक अनुपात में दे और दलहनी फसलों में एक अनुपात दो अनुपात एक में दें। तो इस पर इसमें आपका गेहूँ में मेजरली चार अनुपात दो अनुपात एक आपका फार्मूला यूज़ करें। इस प्रकार पोटास का उपयोग कर संतुलित उपयोग करके अधिक से अधिक उत्पादन करें और इससे होगा क्या कि उपज की क्वालिटी बढ़ जाएगी, शाइनिंग बढ़ जाएगी एवं टोटल उपज जो बढ़ना है वो बढ़ जाएगी। और सही जानकारी रखें और अन्य किसानों से दो कदम आगे रहें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें और शेयर करें उन्हें जिन्हें इसकी ज़रूरत है।
और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे को हिट कर ले ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिल सके तत्काल। बस इतना ही साथियों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एक नए वीडियो के साथ और हमें अपने सुझाव देना ना भूलें। बस इतना ही साथियों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।